हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 7 का वार्षिक परीक्षा का vigyan का सेट 1 करने वाले हैं। इसके बाद हम सेट 2, सेट 3 इस तरह से लाते रहेंगे। लगातार वीडियो देखने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना होगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर चला जाए। और हाँ, इस वीडियो के लिए मैंने 100 टारगेट रखा है, तो प्लीज़ लाइक करके 100 टारगेट को पूरा कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम देखते हैं क्या है हमारा पहला सवाल। सबसे पहला सवाल में आपसे कहा जा रहा है कि वाहन के द्वारा, वाहन का मतलब होता है जो गाड़ियाँ होती है, मोटर गाड़ियाँ होती है, उनके द्वारा तय की गई दूरी को कौन मापता है? मारता है नहीं, मापता है। कौन मापता है? ठीक है, सही जवाब हो जाएगा इसका ओडोमीटर। क्या हो जाएगा? ओडोमीटर के द्वारा जो है वाहन द्वारा तय की गई दूरी को मापा जाता है। अगला सवाल है हमारा, दूरी का मूल मात्रक क्या होता है? जो दूरी होती है हमारी, उसकी मूल मात्रक जो होता है वो मीटर होता है। क्या होता है? मीटर होता है। नेक्स्ट है, सरल लोलक की गति कैसी होती है? जो सरल लोलक होता है उसकी गति आपको बताना है कि इसकी गति होती कैसी है। तो जो सरल लोलक होती है उसकी गति होती है आपका आवर्ती गति होती है। कैसी गति होती है? आवर्ती गति होती है। नेक्स्ट सवाल है, धूप घड़ी में यंत्र से क्या मापा जाता है? धूप घड़ी यंत्र से हम किस चीज़ को मापते हैं वो आपको बताना है। तो धूप घड़ी यंत्र से हम लोग मापते हैं समय को। किसको मापते हैं? समय को मापते हैं। चलिए नेक्स्ट सवाल को देखते हैं। अगला सवाल क्या है हमारा, वाहन की चाल को कौन मापता है? जो वाहन होती है, जो गाड़ियाँ होती है, उनकी चाल को कौन मापेगा ये आपको बताना है। तो उनकी चाल को मापता है स्पीडोमीटर। कौन मापता है? स्पीडोमीटर है। चाल का मतलब ही होता है स्पीड, स्पीड से चाल, तो इससे आप लोग स्पीडोमीटर याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, समय का मूल मात्रक क्या होता है? जो समय होता है, जो टाइमिंग होता है, उसका मूल मात्रक आपको बताना है। तो जो समय का मूल मात्रक होता है वो होता है सेकेंड। क्या होता है? सेकेंड होता है हमारा समय का मूल मात्रक, ठीक है। चाल का मूल मात्रक क्या होता है? तो चाल का जो मूल मात्रक है वो है मीटर पर सेकेंड। क्या होता है? मीटर पर सेकेंड। इस तरह से उसको लिखते हैं। उसके बाद है हमारा, समय की सबसे बड़ी इकाई को क्या कहते हैं? जो समय को जो सबसे बड़ा इकाई होता है, जो समय को हम लोग मापते हैं, तो उसकी सबसे बड़ा यूनिट क्या है ये बताना है। तो सबसे बड़ा यूनिट होता है घंटा। समय को हम लोग सबसे बड़ा जो यूनिट में मापेंगे वो घंटा में मापेंगे, जिसको अंग्रेजी में एच लिखते हैं, एच फॉर आवर होता है, ठीक है। अगला सवाल है, प्रकाश जो होता है वो गमन करता है किस प्रकार? आपको बताना है। जो प्रकाश होती है, जो लाइट होती है, वो किस प्रकार गमन करती है। जो प्रकाशें होती है ना, वो एक सीधी रेखा में गमन करती है। कैसी करती है? एक सीधी रेखा में प्रकाश जो है हमेशा गमन करती है, ठीक है। अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है हमारा, समतल दर्पण के द्वारा बने प्रतिबिंब का जो आकार होता है, यानी समतल दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है, जो छाया बनती है, उसका आकार कैसा होता है? तो उसका जो आकार होगा वो वस्तु के बराबर होगा, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है समतल दर्पण, समतल का मतलब ही होता है समान, समान मतलब बराबर, तो वस्तु के कैसे बनेगा? बराबर बनेगा। उत्तल दर्पण में किसी वस्तु का जो प्रतिबिंब कैसा बनता है, आपको बताना है। उत्तल दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब कैसा बनेगा? तो उत्तल दर्पण में जो वस्तु का प्रतिबिंब बनेगा वो काल्पनिक बनेगा और सीधा बनेगा, ठीक है।
नेक्स्ट है, अवतल दर्पण में प्रतिबिंब कैसा बनता है? जो अवतल दर्पण होता है उसमें प्रतिबिंब कैसा बनता है आपको बताना है। तो अवतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनेगा वो वस्तु के आकार से बड़ा या छोटा हो सकता है, ठीक है। तो अवतल दर्पण का जो प्रतिबिंब है वो वस्तु के आकार से छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी हो सकता है। नेक्स्ट सवाल है, जिस प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है उसको क्या कहते हैं? यानी जिस प्रतिबिंब को हम लोग पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं उसको कहते क्या हैं? तो उसको हम लोग कहते हैं, बताइए, आभासी प्रतिबिंब। कैसे कहेंगे? आभासी कहेंगे, ठीक है, समझ रहे हो। अगला सवाल देखिए क्या है हमारा, जिस प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है वह क्या कहलाता है? तो जिस प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है उसको हम लोग कहते हैं वास्तविक प्रतिबिंब। कैसा प्रतिबिंब कहते हैं? वास्तविक प्रतिबिंब कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, श्वेत प्रकाश कितने रंगों का मिश्रण होता है? ये जो श्वेत प्रकाशें होती है, जो श्वेत प्रकाश होता है, जो लाइट होती है, वाइट लाइट, वो कितने रंगों का मिश्रण होता है, यानी कितने रंग उसमें मिले हुए होते हैं, ये आपको बताना है। तो सही जवाब हो जाएगा सात रंगों का मिश्रण होता है, ठीक है। तो उसमें सात रंग मिक्सिंग, मिक्स किया हुआ होता है। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा कि जब श्वेत प्रकाश प्रिज्म से होकर गुजरती है तो क्या होता है? जब श्वेत प्रकाश प्रिज्म से होकर गुजरेगा तो प्रकाश का विक्षेपण हो जाएगा, ठीक है, याद रखना है इसको। दाढ़ी बनाने के लिए कौन से दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो दाढ़ी बनाने के लिए हम लोग जो दर्पण का उपयोग करते हैं वो उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। अगला सवाल है, खाना पकाने वाले बर्तन काला क्यों होता है? आपको बताना है। जो खाना पकाने वाले जो बर्तन होते हैं उनको काला रंग का क्यों होता है? तो क्योंकि काला पदार्थ जो होता है ना वो अधिक गर्मी को अवशोषित कर लेता है, इसलिए उसको काला रखा जाता है, ठीक है। अगला सवाल है हमारा, ध्यान से देखिएगा, ठोस में ऊष्मा का स्थानांतरण किस विधि से होता है? तो ठोस में ऊष्मा का जो स्थानांतरण होता है वो चालन विधि के द्वारा हुआ जाता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल जो है हमारा, द्रवों और गैसों में ऊष्मा का स्थानांतरण किस विधि के द्वारा होता है? यानी द्रव का मतलब होता है लिक्विड और गैस का मतलब तो आप लोग जानते ही हो। तो उसमें जो ऊष्मा का स्थानांतरण होगा, ऊष्मा जो ट्रांसफ़र होगी वो किस विधि के द्वारा होगा, ये आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा संवहन। किस विधि के द्वारा? संवहन विधि के द्वारा होता है। अगला सवाल है, सूर्य से पृथ्वी तक ऊष्मा किस विधि के द्वारा पहुंचती है? यानी सूर्य से जो <clears throat> पृथ्वी तक ऊष्मा आती है तो आपको बताना है कि वो किस विधि के द्वारा सूर्य से, यानी कि यहाँ पे मान लीजिए सूर्य है और ये हमारा पृथ्वी है, तो जब सूर्य उगता है, ठीक है, जब सूर्य उगेगा तो आप लोग देखोगे सूर्य उगेगा जब, ठीक है ना, ये सूर्य है, तो सूर्य जब उगेगा तो वहाँ से जो ऊष्मा आएगी, जो हीट आती है, जो आप लोग ठंडी में देखोगे धूप में आप खड़े हो जाते हो, तो वहाँ से आप लोगों को हीट मिलती है पृथ्वी तक, मिलती है ना, हम तक आती है। तो ये जो हीट आती है वो किसके द्वारा आती है, कौन सी विधि के द्वारा आती है, ये आपको बताना है। तो इसमें जो होगा विधि आपका हो जाएगा वो हो जाएगा विकिरण विधि। कौन सी विधि हो जाएगा? विकिरण विधि हो जाएगा। यानी विकिरण, किरण सूर्य का क्या होता है, सूर्य का किरणें निकलती है ना, सूर्य से क्या निकलती है, किरणें निकलती है। तो उसी प्रकार से आप लोगों को किरण से विकिरण याद रखना है, ठीक है, सिंपल है।
चलते हैं अगले सवाल पे। बल्ब का तंतु किस पदार्थ का बना होता है? अब आ जाओ बल्ब। तो जब आप बल्ब को देखोगे इस प्रकार से एक बल्ब होता है जो जलता है, उसमें एक फिलामेंट बना होता है, इस तरह से तंतु होता है, ठीक है। देखोगे स्प्रिंग टाइप का होगा, उसी को हम लोग तंतु बोलते हैं। क्या बोलते हैं? तंतु बोलते हैं। तो कह रहा है कि बल्ब का तंतु जो होता है वो किस पदार्थ का बना होता है, यानी किस चीज़ का बना होता है, लोहा का, टीना का, सोना का, चांदी का, किस चीज़ का बना होता है। तो बल्ब का जो तंतु होता है ना, वो बना होता है टंगस्टन का। किसका बना होता है? टंगस्टन का। टंगस्टन एक धातु है, ठीक है। उसका जो गलनांक होता है ना वो काफ़ी हार्ड होता है, मतलब वो जल्दी गलता नहीं है। इसलिए बल्ब को आप दिन भर रात भर जलाते रहो फिर भी देखोगे वो स्प्रिंग गलेगा नहीं, बल्ब पूरा गर्म हो जाएगा, आप छुओगे तो हाथ में जो है ना फोड़े पड़ जाएंगे, लेकिन वो स्प्रिंग जो है वो कभी गलता ही नहीं है, इसलिए टंगस्टन का बना होता है, ठीक है। अगला सवाल देखो, डॉक्टरी थर्मामीटर का परास कितना होता है? यानी एक थर्मामीटर होता है दो तरह का, एक होता है आपका वायुमंडल का ताप मापता है, कितना गर्मी है आज, कितना सर्दी है। एक होता है डॉक्टर लोग इस्तेमाल करते हैं कितना बुखार है नापने के लिए। तो डॉक्टरी थर्मामीटर का परास यानी उसका रेंज बताना है कि कितना से कितना होता है, तो वो होता है 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस तक का परास होता है। इसको आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24 में आते हैं, इसमें कह रहा है प्रयोगशाला तापमापी परास कितना होता है। अभी हमने कहा था दो तरह का तापमापी, एक डॉक्टर लोग इस्तेमाल करेंगे, एक प्रयोगशाला में इस्तेमाल होगा, ये देखने के लिए कि कितनी गर्मी है कितनी ठंडी है, टेम्परेचर देखा जाता है। तो इसका परास आपको बताना है, तो इसका जो परास होगा वो 10 डिग्री से 110 डिग्री सेल्सियस होता है, याद रखना है, ठीक है। अगला सवाल देखिए क्या है हमारा। अगला सवाल है उष्मा के गमन की कौन सी विधि द्वारा हवा गर्म हो जाती है? यानी उष्मा का जो ट्रांसफ़र होता है उसमें कौन सी विधि ऐसी है जिसके द्वारा जो है हवा जो है वो पूरा गर्म हो जाती है? सही जवाब हो जाएगा इसका विकिरण। क्या हो जाएगा? विकिरण विधि के द्वारा ही हवा गर्म होती है। अब इसका देखिए एग्जाम्पल, विकिरण आपका सूर्य की किरणों वाला में आया था, ठीक है। सूर्य जब किरणें निकलती है तो क्या होता है, गर्मी के दिनों में लू चलने लगती है, गर्म हवाएं चलने लगती है। तो सूर्य की किरणों के द्वारा ही ना, विकिरण के द्वारा ही क्या होती है, हवा गर्म हो जाती है। तो इसलिए आप लोगों को विकिरण याद रखना है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे चला जाए। यदि आप अपने व्हाट्सअप ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप अपने व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। और वीडियो के लास्ट में एक फोल्डर दिखेगा, उस फोल्डर पर क्लिक करके आप अपने सभी वीडियो की तैयारी वहाँ से भी कर सकते हो। तो मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। Thank you.